delhi Metro की एक नई सूचना दूंगा और आप खुद ये ट्राई कर सकते हैं अपने घर पे बैठे हुए और अपने मोबाइल के अंदर दो मिनट के लिए आप गूगल क्रोम खोलें और इसकी पूरी अपडेट आप खुद ले सकते हैं। स्टूडेंट हैं तो ध्यान से देखें, तैयारी कर रहे हैं तो ध्यान से देखें, काफ़ी अच्छी अपडेट है और उम्मीद करूंगा कि ये अपडेट आप लोगों को पसंद आएगी और आपके आने वाले टाइम में इसकी दिक्कत ख़त्म हो जाएगी। जी हाँ, अक्सर अपन नई वैकेंसीज़ की अपडेट लेते रहते हैं, नई वैकेंसी आ गई, इसकी बड़ी वैकेंसी आ गई। कई आप लोगों ने कई जगह यूट्यूब पे देखा होगा या फिर कई न्यूज़ में भी देखा होगा कि इसकी बड़ी वैकेंसी आ गई, फॉर्म अब से भरे जाएंगे, इसके फॉर्म इस महीने से भरे जाएंगे। तो दोस्तों आज इसका एक झंझट मैं ख़त्म करने वाला हूँ। अगर आप लोग इसकी तैयारी कर रहे हैं, हाँ मैं मानता हूँ अभी वैकेंसी आई हुई है, आवेदन प्रक्रिया भी शुरू है, अगर आप चाहे तो उसमें आवेदन कर सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं। अगर आपके पास क्वालिफिकेशन है तो एक नई वैकेंसी देख सकते हैं और वैकेंसी के अनुसार उसमें इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल्स ऐसी कई अन्य ट्रेड हैं जिनकी रिक्रूट की गई है। ये मैं पूरी प्रूफ के साथ दिखाऊंगा और क्यों दिखाऊंगा, क्योंकि आप लोगों को इसके बारे में जानना ज़रूरी है। हो सकता है कि आप लोग कई विद्यार्थी जानते होंगे, कई विद्यार्थी नहीं जानते होंगे, तो आज इसी के ऊपर मैं बात करूंगा। विज्ञापन की मैं बात करूं तो यहाँ पे देखिए ये इसका ऑफिशियल विज्ञापन है और ये तीन अप्रैल को जारी किया गया था और ये किस लेवल का विज्ञापन है इसकी भी बात मैं करूंगा। आखिरकार delhi Metro rail corporate limited में किस तरह का विज्ञापन जारी हुआ है जिसमें आप लोगों को नौकरी करने का मौका मिलेगा। ये फॉर्म है, फॉर्म इस तरीके से जमा करना है और ऑफिशियली साइट की बात करें तो ये इसकी ऑफिशियली साइट रहेगी। यहाँ पे देखें विज्ञापन की, तो यहाँ पे अलग-अलग विज्ञापन आप लोगों के सामने रखे गए हैं जिनमें आप लोग आवेदन कर सकते हैं और आवेदन करके फॉर्म सबमिट करवा सकते हैं। जैसे मैं पिछली बार भी इसके बारे में अपडेट दी थी, तो यहाँ पे देखें दे-, delhi Metro डायरेक्टर की रिक्वायरमेंट की गई, डायरेक्ट रिक्वायरमेंट है, यानी कि ऐसा नहीं कि इसमें किसी प्रकार का एग्जाम होगा, सीधा इंटरव्यू के आधार पर सेलेक्ट आप लोगों को मिलने वाला है। अब यहाँ पे देखें मैनेजर की पोस्ट, जनरल मैनेजर की पोस्ट है, ये भी एक डायरेक्ट recruitment है जिसमें इलेक्ट्रिकल या फिर dmrc की जो भी पोस्ट है कॉन्टैक्ट बेस के अनुसार इंजीनियरिंग की, वो यहाँ पे दे रखी है। तो दो विज्ञापन हो गए। तीसरे विज्ञापन की बात करें, इसकी डेट अपन देखेंगे, इसकी डेट कब है और क्या क्वालिफिकेशन इसकी रहेगी। तो ये तीनों विज्ञापन आज मैं आप लोगों के साथ बात करने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले अपन चलते हैं इसके एक छोटे से विज्ञापन को लेके, जो इसका विज्ञापन है, आप पहला वाला विज्ञापन जो अभी फ़िलहाल मैंने आप लोगों को अभी जस्ट थोड़ी देर पहले दिखाया था। ये देखें, ये वाला विज्ञापन है, इस पर मैंने क्लिक किया और क्लिक करते एक नया टैब ओपन होगा और नया टैब ओपन होते आप लोग देख पाएंगे। अब विज्ञापन कहाँ से लेना है आपको बता दें कि इसके ऑफिशियल साइट पे आप लोगों को मिलेगा। आप लोगों को लिखना है दिल्ली या फिर D M R C career dot career पे जाके आप लोगों को फर्स्ट पेज पे मिल जाएगा। अब ये देखिए फॉर्म की मैं बात करूँ तो ऑफलाइन होगा और पोस्ट की संख्या की बात की जाए तो एक वैकेंसी है, बैचलर डिग्री, डिग्री होगी Civil engineering, civil electrical engineering, mechanical engineering ये आपके पास है तो एक लाख रुपए से अधिकतम सैलरी प्राप्त कर सकते हैं। पॉइंट इस वाले विज्ञापन का क्लियर हो चुका है और 18 से 21 से 25 वर्ष तक का युवक इसमें अप्लाई कर सकता है और यह आवेदन प्रक्रिया ऑफलाइन की जाएगी, जिसमें किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं दिया जाएगा। इंटरव्यू के आधार पर सेलेक्ट किया जाएगा। एड्रेस आप लोगों को यहाँ पे देखिएगा, ये एड्रेस होगा और फॉर्म भरने का प्रारूप आप लोगों के सामने रखा हुआ है। नेक्स्ट विज्ञापन की बात करें जिसमें इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल या फिर और कोई एचआर मैनेजर की पोस्ट है, वो सारी चीज़ें अपन यहाँ पे देखते हैं। ये देखें, ये सत्ताईस तीन दो हज़ार बाईस को इसका विज्ञापन जारी किया गया था। पोस्टों की संख्या ये है और इसमें साठ वर्ष पचपन वर्ष तक का आदमी आराम से आवेदन कर सकता है। वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए और इसमें एक लाख से अधिकतम सैलरी मिलेगी, तो इसलिए थोड़ा सा एक्सपीरियंस होगा तो अच्छा रहेगा, तभी अप्लाई कर पाएंगे। एक्सपीरियंस बिना इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। पॉइंट ये क्लियर ही कर लीजिएगा ध्यान से। अट्ठारह अप्रैल तक लास्ट बार फॉर्म भरा जाएगा। आवेदन करने के लिए ऑफलाइन फॉर्म भरना होगा। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को देखनी होगी। I hope कि ये चीज़ आप लोग देख चुके होंगे। अब मैं जो चीज़ बताने वाला था आपको कि अब भी इसकी फ़िलहाल कोई बड़ी वैकेंसीज नहीं है और हमेशा इसकी छोटी वैकेंसीज की अपडेट देते रहूँगा ताकि आप भी इसके साथ अपडेट रहें और इसकी नई अपडेट लेते रहें। और आज एक छोटा सा विज्ञापन था, कैसा लगा वीडियो कमेंट में ज़रूर बताएं। और साथ ही आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे आ सकते हैं, वहाँ पे छोटी बड़ी वैकेंसीज की अपडेट ले सकते हैं। तो दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि हमारे काम करने का और भी अच्छा तरीका और आप लोगों को और अच्छी अपडेट दे सकें। Thank you, जय हिंद।